Hello friends, my name is Dharmendra Verma और आप देख रहे हैं Verma Technical Learning. अगर आप CGPSC और food inspector की तैयारी कर रहे हैं तो आप बिल्कुल सही वीडियो पे आए हैं। वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिए, क्योंकि इसमें मैं 20 क्वेश्चन कवर करने वाला हूं और इसी क्वेश्चन आपको एग्ज़ाम हॉल में देखने को मिलेंगे। तो आप वीडियो को बिल्कुल भी पॉज मत कीजिएगा। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचते रहें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहला हमारा क्वेश्चन है, वर्ष 2013 में किसने राष्ट्रपति पद की सप शपथ ली? तो इसका ऑप्शन देख लेते हैं, Shri Barack Obama, option number B है श्री प्रणब मुखर्जी और ऑप्शन नंबर सी है श्री बालाजीगिर पुरी और ऑप्शन नंबर डी है श्री झाई जिनपिंग। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर सी को आप लोग सिलेक्ट कर लेंगे, Shri Balagir Punig, option number C इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। सेकंड हमारा एग्जाम्पल देखते हैं दोस्तों, भारत के रिजर्व बैंक का नियुक्त गवर्नर कौन है? 127 है। तो ऑप्शन नंबर ए है doctor Y V Reddy, option number B है श्री डी सुब्बराव और ऑप्शन नंबर सी है श्री रघुराम राजन और ऑप्शन नंबर डी है श्री सी रंगराजन। तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, Shri Raghuram Rajan. Option number C को आप लोग सिलेक्ट करेंगे। भारत के रिजर्व बैंक का नियुक्त गवर्नर कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? श्री रघुराम राजन। अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों, जो कि इम्पोर्टेंट है हमारा क्वेश्चन। पहला है साइना नेहवाल गगन नारंग सुनील कुमार, दूसरा है Yogeshwar Dutt M C Mary Kom Vijay Kumar और ऑप्शन सी है Deepika Kumari Saina Nehru M C Mary Kom. अब इसका क्वेश्चन देखते हैं, लंदन ओलंप ओलंपिक 2012 में भारत की किस के लिए पदक उत्तर प्राप्त करने वाली खिलाड़ी कौन है? ऑप्शन ए है केवल ए में उल्लेखित है, ऑप्शन बी है केवल एक में उल्लेखित है और ऑप्शन सी है ए एवं दो दोनों में उल्लेखित है और ऑप्शन नंबर डी है ए पहला दूसरा एवं तीसरे में उल्लेखित है। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? सी नंबर को आप लोग सिलेक्ट कर लेंगे, पहला और दूसरा में उल्लेखित है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। वर्ष 2013 के अंत तक निम्नलिखित में से किस राज्य में विधानसभा का आम चुनाव नहीं कराए जाने हैं? ऑप्शन ए है महाराष्ट्र, ऑप्शन बी है छत्तीसगढ़, ऑप्शन सी है मध्य प्रदेश और ऑप्शन डी है राजस्थान। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर डी को आप लोग सिलेक्ट कर लेंगे, राजस्थान। वर्ष 2013 के अंत तक निम्नलिखित में से किस राज्य में विधानसभा के आम चुनाव नहीं कराए जाने हैं? तो करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? राजस्थान। ऑप्शन नंबर डी को आप लोग सिलेक्ट करेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। हाल ही में भारतीय डाक विभाग ने अपनी कौन सी पुरानी सेवा बंद कर दी? तो ऑप्शन नंबर ए है तार, ऑप्शन नंबर बी है डाकघर बचत बैंक और ऑप्शन नंबर सी है मनी ऑर्डर और ऑप्शन नंबर डी है डाक बीमा जीवन। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? करेक्ट आंसर हमारा आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए को आप लोग सिलेक्ट करेंगे, ए नंबर आ जाएगा तार। हाल ही में भारतीय डाक विभाग ने अपनी कौन सी पुरानी सेवा बंद की है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? तार। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग सिलेक्ट करेंगे। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, जो कि इम्पोर्टेंट हमारा क्वेश्चन है। माह सितंबर 2013 में इस वर्ष का कौन सा चक्रधर समारोह आयोजित किया जाएगा? ऑप्शन ए है उनतीसवां, ऑप्शन नंबर बी है अड़तीसवां, ऑप्शन नंबर सी है तीसवां और ऑप्शन नंबर डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर ए को आप लोग सिलेक्ट कर लेंगे, उनतीसवां। माह सितंबर 2013 में इस राज्य का कौन सा चक्रधर समारोह आयोजित किया गया? तो आंसर में आप लोग किसे टिक मार लगा दोगे? ए नंबर को, उनतीसवां। अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। निम्नलिखित में से कौन सा देश चीन के साथ दक्षिण चीन सागर विवाद से संबंध नहीं है? ऑप्शन ए है मलेशिया, ऑप्शन बी है फिलीपींस, ऑप्शन नंबर सी है वियतनाम और ऑप्शन नंबर डी है इंडोनेशिया। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर सी को आप लोग सिलेक्ट करेंगे, वियतनाम। निम्नलिखित में कौन सा देश चीन के साथ दक्षिण चीन सागर विवाद से संबंध नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? वियतनाम। ऑप्शन नंबर सी को आप लोग सिलेक्ट करेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक लंबे समय के पश्चात निम्नलिखित में से कौन सा देश विश्व व्यापार संगठन का सदस्य बना? ऑप्शन ए है रूस, ऑप्शन नंबर बी है जर्मनी और ऑप्शन नंबर सी है फ्रांस और ऑप्शन नंबर डी है बल्गेरिया। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर ए को आप लोग सिलेक्ट कर लेंगे, रूस आ जाएगा। एक लंबे समय के पश्चात निम्नलिखित में कौन सा देश विश्व व्यापार संगठन का सदस्य बना? रूस बना। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा दोस्तों। दरभा घाटी निम्नलिखित में किस जिले में स्थित है? ऑप्शन ए है दंतेवाड़ा, ऑप्शन बी है नारायणपुर, ऑप्शन नंबर सी है सुकमा और ऑप्शन नंबर डी है बस्तर। तो सही आंसर हमारा इसमें क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर बी को आप लोग सिलेक्ट कर लेंगे, जिसमें सुकमा है लेकिन क्रम वाइज इसमें सी आ जाएगा। दरभा घाटी निम्नलिखित में किस जिले में स्थित है? तो आप लोग डायरेक्ट सुकमा को सिलेक्ट करेंगे। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर आ <coughs> जाएगा। अगला सेंटेंस देखते हैं, भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन है? ऑप्शन ए है Shri Almas Kabir, option number B है श्री पाली निसापी सदाशिवम और ऑप्शन नंबर सी है श्री भास्कर भट्टाचार्य और ऑप्शन नंबर डी है श्री एस एच कापडिया। तो करेक्ट आंसर इसमें हमारा क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर बी को आप लोग सिलेक्ट करेंगे, Shri Palaniswami Sadasivam. Option number B इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन है? श्री पाला निसापी सदाशिवम। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, जो कि इम्पोर्टेंट हमारा क्वेश्चन रहेगा। मानूम हुसैन किस देश के बारहवें राष्ट्रपति चुने गए? ऑप्शन ए है अफगानिस्तान, ऑप्शन नंबर बी है पाकिस्तान, ऑप्शन सी है बांग्लादेश और ऑप्शन नंबर डी है ईरान। तो करेक्ट हमारा इसमें क्या आंसर आ जाएगा? ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, पाकिस्तान। सही आंसर हमारा क्या आ जाएगा? मामून हुसैन किस देश के बारहवीं राष्ट्रपति चुने गए? तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? पाकिस्तान। ऑप्शन नंबर बी को आप लोग सिलेक्ट करेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, राज्य के किस नृत्य में नर्तक कालाबाजी बाजी करते हैं और पिरामिड बनाते हैं? ऑप्शन ए है कर्मा नृत्य, ऑप्शन बी है पंथी नृत्य और ऑप्शन सी है राउत रावत नाचा और ऑप्शन डी है सुआ नृत्य। तो इसका करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर बी को आप लोग सिलेक्ट करेंगे, पंछी नृत्य आ जाएगा। राज्य के किस नृत्य में नर्तक कालाबाजी करते हैं और पिरामिड बनाते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? बी नंबर को आप लोग सिलेक्ट करेंगे, पंथी नृत्य। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, लाइफ ऑफ पाई उपन्यास के लेखक का नाम बताइए। ऑप्शन ए है Yann Martel, option number B है एंगली, ऑप्शन नंबर सी है चिनुआ अचेबे और ऑप्शन नंबर डी है बांसीपी सिद्धवा। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर ए को आप लोग सिलेक्ट कर लेंगे, Yann Martel. Life of Pi उपन्यास के लेखक का नाम बताइए। तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? Yann Martel.